Hi, this is Rekha Kakkar and welcome to my YouTube channel Easy Cooking with Rekha Kakkar. Rajasthani save टमाटर की सब्जी के बाद मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक और क्विक एवरीडे करी recipe, जो कि है papad ki sabzi. जब आपके पास कुछ ना हो, किचन में बहुत सारी चीज़ें ना हो, बहुत थोड़ा सा बेसिक सामान के साथ आप इसे बना सकते हैं। बहुत ही पॉपुलर सब्जी है ये राजस्थान की। इसे बनाना बहुत ही आसान है और आप इसे बना सकते हैं अपने किचन में इजीली अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो चलिए बनाते हैं स्पाइसी और मज़ेदार Rajasthani Papad ki sabzi. papad ki sabzi बनाने के लिए हम लेंगे एक पैन, उसमें गरम करेंगे ऑयल। तेल जब हल्का हल्का गर्म होने लगा इसमें हम डालेंगे ज़ीरा। ज़ीरा जब हल्का हल्का पॉप होने लगेगा इसमें हम डाल देंगे थोड़े से मेथी दाना और इसमें डालेंगे साथ साथ इसमें कसी हुई अदरक या ग्रेटेड जिंजर। आप चाहें तो जिंजर गार्लिक का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। इसको हल्का सा पकाने के बाद हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ प्याज। प्याज को हम हल्का सा लाइट ब्राउन होने तक भून लेंगे। ये हल्का हल्का ब्राउन हो गया है प्याज हमारा। इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, नमक आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर और इसमें हम डाल देंगे चार पांच साबुत हरी मिर्च। इसके साथ साथ हम इसमें डालेंगे फ्रेश टोमेटो प्यूरी। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। टोमेटो प्यूरी को पकाना है अब आपने चार से पाँच मिनट ऑन मीडियम हीट, जब तक कि इसका कच्चापन निकल जाएगा। और उसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी दही। आप इसे चाहें तो दही के बिना भी बना सकते हैं, पर दही के साथ इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो मैंने इस papad ki sabzi को दही के साथ बनाया है। जब भी आप कोई चीज़ ग्रेवी में दही पका रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है कि आप इसको लगातार चलाते रहेंगे और हर समय में थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे, एक साथ बहुत सारा ऐड नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हमने बहुत थोड़ा सा दही यूज़ किया है तो इसको मैंने एक ही साथ डाल दिया और इसको चलाते हुए मैंने पकाया करीबन छः से सात मिनट। अभी हमारा दही पक चुका है, मसाला जो है हमारा तैयार है। इसमें हम डाल देंगे पानी।
और इस ग्रेवी को हम थोड़ी देर फोर टू फाइव मिनट्स इसको बॉईल कर लेंगे। अब हमारी जो ग्रेवी है या करी है अच्छे से बॉईल होने लगी है। इसमें हम डाल देंगे पापड़ को तोड़कर। मैंने यहाँ पर मसाला पापड़ यूज़ किया है। आप चाहें तो पापड़ को भून भी सकते हैं, अगर आप चाहें तो पापड़ को बिना भूने भी पका सकते हैं। मैंने यहाँ पर बिना भूने यूज़ किए हैं। सो इस पापड़ को हम दो मिनट के लिए इस ग्रेवी के साथ पकाएंगे और ये सर्व करने के लिए तैयार है। इसमें हम डाल देंगे थोड़े से हरे धनिया के पत्ते। इसे आप पराठे और चपाती दोनों चीज़ों के साथ सर्व कर सकते हैं और ज़ीरा राइस के साथ भी ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो कैसी लगी आपको ये papad ki sabzi? हमारे घर में तो इसे बहुत पसंद करते हैं। अगर आपको भी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो नीचे आप इसको थम्स अप करके लाइक कर सकते हैं और आप अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर कर सकते हैं कमेंट्स में। और मेरे चैनल को Subscribe करना मत भूलिए। मैं आपसे मिलूंगी एक नई झटपट और स्पाइसी करी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए हैप्पी कुकिंग।